पाना ती पाता गेर मेनी जिखा आप धिंक्स मा दिया हूई इंटरनेट में या फेस्बुक पे या वाटसेप पे या टूटर पे मैं आए दिन ये खबरें देखता रह रहता हूँ कि फलाना जिखे भगवान बुद्ध की मूर्ती निकली फलाना जिखे भगवान बुद्ध का बिहार निकला फलाना जिखे इस्तूप मिला फ़लाना जी गए चैते मिला फ़लाना जी गए असोक का इस तब मिला फ़लाना जी गए असोक के ये चीज़ें मिली बनलब जो संग्राले हैं भरे पड़े हैं और जिस भी आप किसी उजा इस्तल पर जाएंगे जो आज का है तो वहाँ आपको बुद्ध के चिन्न मिल जाएंगे अब तो फेस्टूप पर वाटसेप पर बहुत साई लोग फोटो कीज़ के भेजने लगे हैं क्योंकि जानकारिया बहुत तेजी से आदान प्रदान हो रही हैं पुरी दुनिया में जा रहे हैं तो जहां भी अगर कोई खुदाई होती है और वहाँ खुदाई में पत्थर निकलता है तो पत्थर बुद्ध का निकलता है वह यह बुद्ध घुमी है इसमें कोई शक नहीं है क्योंकि हर जी के पत्थर बुद्ध के निकल रहे हैं सारा बुद्ध का है पूरा भारत इरान से लेके अफगानिस्तान से लेके और नेपाल या भॉटान या इधर स्री लंका या मेनमार बरमा थाईلेंड जेतना भी एरिया है जहां तक भी है क्योंगि असोग का सासन इरान से लेके और थाईलेंड तक रहा है तो सब जिगे तुभी वो बताते हैं कि 84,000 उने इस तूप चाहते हैं इस थम्ब के सारे बनवाए थे तो वो अभी तो जमीन के उपर है नहीं तो जाहर सी बात है कि वो जमीन के अंदर ही कहीं है पत्थर तो अतनी आसानी से तूट अभी है तो अपने निसान तो छोड़ी जाता है अगर आप उसको मिक्स करके बारू पूरा चूरन बना के अगर उसका पेश्ट बना के उसका इस्तमाल ना कर लें तो तो जो मूर्किया निकलती है उस्तम निकलते हैं वो सारे बुद्ध के निकलते हैं तो बुद्ध ही बुद्ध चारत अब दिखाय देता है पूरे भारत में बुद्ध भूमी ही बुद्ध भूमी है पूरी दुनिया में शोर है कि ये बुद्ध भूमी है ये बुद्ध का भारत है ये भारत का बुद्ध है बुद्ध का भारत, भारत का बुद्ध तो मेरा प्रसन आप से ये है कि ये इतनी सारी जो बुद्ध की मूर्तियां और बुद्ध की इस्तम और बुद्ध की चीज़ें निकलती है जैसे मुत्रा का संग्राले भरा पड़ा है दिल्ली का है, कलकलकता का है लखनों का है पटना का ये सारे संग्राले बरे पड़े हैं तो आपने क्या भारत में कुछ और भी मूर्तिया निकलते हुए देखी हैं कभी कुछ और संतों की भी देखी हैं जो और संतों हुए हैं जो और सादों हुए हैं किसी की मूर्ति निकलती देखी हैं अगर आपने कुछ और सादूों की, कुछ और संतों की, कुछ और मतों की, कुछ और पद्धती की जो और मानता हैं भारत में हजारों मानता हैं अगर इनकी कोई मूर्तियां निकलती हुई देखी है या इनका कोई इथियास देखा है मूर्ति निकलने का तो वो जानकारी मुझे चाहिए बिसिकली क्योंकि भारत विवित्ताओं को अदेश रहा है और विवित्ताओं को अदेश बोलते हैं तो कुछ और की तो सादू संत रहे होंगे उन सादू संतों की मूर्तिया क्यों निकलती कहा रह गई नहीं सारी बुद्ध की निकलती है और बुद्ध की तोड़ी जाती है तो तोड़ी क्यों जाती है और निकलती क्यों है और इनको जमीन में दवाया किसने है और क्यों दवाया है ये कुछ प्रसन है इन प्रसनों के जवाब आप देंगे तो मुझे अगली वीडियो बनाने मे आसानी होगी धन्यवाद